भाई प्रियंका के ये ग्वालियर आने से कुछ नहीं होगा कॉंग्रेस आदिवासियों के मुद्दे पर खुली बहस करें साल 2003 के पहले कॉंग्रेस ने आदिवासियों के लिए क्या किया था और साल 2003 के बाद BJP ने आदिवासियों के लिए क्या किया है हाल ही में एक नेता नेक कॉंग्रिस की खूब चुटकी ली है वल्कम में पढ़निका तिवारी इंडिया न्यूस के डिजिटल प्लाटफोर्म में आपका स्वागत है दसल मद्प्रदेश विधानसवा चुनावों के मद्दे नजर बड़ी जिम्मेदारी मिलने के बार केंद्रिय क्रशी मंत्री नरेंद्रि सिंग तोमर सुमवार को पहली बार गौालियर पहुँचे जहां उनके समर्थकों ने उनका जोरदार स्वागत किया इसी दोरान उन्होंने कॉंग्रेस पर खूब तंज कसा कॉंग्रेस द्वारा आदिवासी स्वाविमान यात्रा निकाले जाने पर केंद्रि मंत्री नरेंद्र सिंग तोमर ने निशाना साथते हुए कहा कि कॉंग्रेस बता दे कि साल 2003 के पहले उन्होंने आदिवासीयों के के लिए क्या किया था और 2003 के बार भारतिय जंता पार्टी ने आदिवासियों के लिए क्या किया है इसके लिए भाश्पा खुली वहस के लिए तैयार है वही कॉंग्रेस द्वारा वालियर चंबल अंचल में प्रियंका गांधी की सबा की जोर शोर से तैयारियां किये जाने और प्रियंका गांधी की सबा के बार बीजेपी के सूपरा साफ होने के दावे पर नरेंदर सिंग तोमर ने चुटकी लेते हुए कहा कि प्रियंका गांधी पहले भी कॉंग्रेसी कार करता थी और अब भी कॉंग्रेसी कार करता है पहले भी जब भी थी तब हमने कॉंग्र की चीता परियोजना महत्वा कांशी परियोजना है इससे छेत्र में परेटन और रोजगार बढ़ेगा लेकिन स्वभाविक रूप से जब नए प्राणी किसी दूसरी जगे से नई जगे भेज़े जाते हैं तो जलवायू परिवर्तन के कारण कुछ परेशानिया भी आती है वन विवाग इस पूरे मामले को अपने संग्यान में लिये हुए है और विशेशग्यों की सलहा पर चीतों को उसरक्षित किये जाने का काम किया जा रहा है फिलाल के लिए बस इतना ही मुझे यानि पर्णिक अतिवारी को दीजिए इजाजर बाकि देश और दुनिया की त विजिटल प्लाटफॉर्म के साथ थांक यू